नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Smartstock traders मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम जानने का कोशिश करेंगे कि how to generate more returns in SIP। जैसा कि थंबनेल में आपने देखा कि एसआईपी के ज़रिए हम ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न ETF में कैसे जनरेट कर सकते हैं, वो हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। जो लोग नए जुड़े हैं, कि ETF, ETF का ट्रेडिंग कोर्स है, 6201514820 नंबर पे व्हाट्सअप करके हाय हेलो लिख करके आप इंक्वायरी कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना समय गवाए हुए स्टार्ट करते हैं कि कैसे हम ज़्यादा रिटर्न कमाएँ एसआईपी में। ठीक है, एसआईपी का मतलब होता है सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। ठीक है, सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान का मतलब होता है इन जनरल कि आपने हर महीने मान लीजिए 15 तारीख को आपने एसआईपी का डेट रखा हुआ है और आपका 5000 रुपये का एसआईपी चल रहा है और आपका एसआईपी आपके बैंक अकाउंट या डीमैट अकाउंट से कट जा रहा है, आपने एसआईपी लगाया हुआ है। लेकिन इसमें हम इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम इस्तेमाल करेंगे न्यू क्राइटेरिया का। ठीक है, न्यू क्राइटेरिया क्या है, कैसे काम करता है, इसमें हम पूरा डिटेल में चर्चा करेंगे। लेकिन अगेन चॉइस इज़ योर्स। ठीक है, आपकी चॉइस है, आप नए क्राइटेरिया से जाना चाहेंगे कि आप ओल्ड क्राइटेरिया से जाना चाहेंगे। अगर आप ओल्ड से जाएंगे तो आपको रिटर्निंग कम मिलेगा। नया क्राइटेरिया बहुत ही आसान है, मात्र 2 मिनट में हो जाएगा, 2 मिनट्स में, और इसमें आपका रिटर्निंग ज़्यादा मिलेगा। तो आपका चॉइस है कि आपको रिटर्निंग ज़्यादा लेना है कि आपको ओल्ड क्राइटेरिया से चलना है। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, पूरा स्टेप बाय स्टेप हम डिस्कस करने वाले हैं नए क्राइटेरिया को। तो फ्रेंड्स, एसआईपी जो है वो दो तरीके से हुआ, ठीक है, एक तो एक्टिव और एक पैसिव। पैसिव वाला क्या है? पैसिव वाला वही है जो मैंने पहले यहाँ पे डिस्कशन किया। एक्टिव ये है जो हम नए क्राइटेरिया में करने वाले हैं एक्टिव, ठीक है, जिसमें सिर्फ, जैसा कि मैंने बताया आपको, सिर्फ 2 मिनट्स आपके लगेंगे दिन भर के। तो देखते हैं फ्रेंड्स कैसे हम इसको कर सकते हैं। ठीक है, तो एक बार देख लेते हैं कैसे हम इसको करेंगे। तो इसमें हमने जो ETF सिलेक्शन किया है 2 मिनट्स वाले में, वो फैंग प्लस है। फैंग प्लस मिराज एसेट का मैफेंग करके ETF आएगा, आप सर्च कर सकते हैं। मैफेंग माने एम ए मतलब मिराज एसेट, फैंग माने फेसबुक, अमेजन, फिर एप्पल, नेटफ्लिक्स, गूगल, और ये प्लस का मतलब 5 और कंपनियां हैं इसमें, अलीबाबा, टेस्ला, ट्विटर आदि कंपनियां भी हैं इसमें। आज के डेट में ये प्राइस चल रहा है बासठ रुपया तिरसठ पैसे का, सिक्सटी टू रुपीज़ थर्टी थ्री पैसे का, और वर्ल्ड की 10 बेस्ट कंपनीज हैं इसमें।
अगर मैं इसके रिटर्न की बात करूं तो इसने सिर्फ लास्ट ईयर का जो इसका रिटर्न है वो 88 परसेंटेज का है, ठीक है। अप्रोक्सीमेटली इसने आपका पैसा जो है एक साल में डबल कर दिया है, डबल से थोड़ा सा कम। तो फ्रेंड्स एक साल में 88% का रिटर्न कोई शेयर में भी गारंटी नहीं होता है। नैस्डैक जो है वो इसका पेरेंट ETF है, 100 कंपनियां हैं, टेक कंपनीज हैं सारी की सारी। और फैंग में जब हम लोग फैंग की बात करते हैं तो ओनली 10 स्टॉक्स है, कॉन्सेंट्रेटेड है, रिस्क ज़्यादा है, और रिस्क ज़्यादा नहीं मतलब बहुत ज़्यादा रिस्क है, वेरी मच रिस्क है। और अगर आप रिस्क है तो इश्क है वाली बात में यकीन रखते हैं तो आप फैंग प्लस में एसआईपी कर सकते हैं। आगे देखते हैं फ्रेंड्स, इसमें एसआईपी देखिए, एसआईपी जो हम लोग अभी तक करते हैं फ्रेंड्स, एक तारीख को, पाँच तारीख को, दस तारीख को, पंद्रह तारीख को, बीस तारीख को, जिसकी जैसी इनकम जैसी सैलरी वैसी हम लोग एसआईपी का डेट रख करके एसआईपी करते रहते हैं। लेकिन अगर आप नए तरीके से करेंगे तो इसमें आप सबसे पहले देखिए कि ट्रेडिंग डेज जो हैं वो महीने में बीस होते हैं। एक साल में दो सौ बावन के आसपास आपको मिलता है ट्रेडिंग डेज। तो महीने में हम ट्वेंटी मान करके चलते हैं, safer side, Saturday Sunday off, और कोई गेस्टेड हॉलीडे आए तो वो भी ऑफ। मान लीजिए कि पाँच हज़ार का हम एसआईपी करने वाले हैं इसमें, ठीक है, मान के चलते हैं। अब क्या करना है आपको, इसमें डेली नहीं खरीदना है, आपको एक्टिव करना है। एक्टिव में आपको टू मिनट्स लगेंगे, लेकिन आपको कब खरीदना है आपको ये समझना पड़ेगा। आपको क्रैश में खरीदना है, करेक्शन में खरीदना है और डिप में खरीदना है, ठीक है। अब आप पूछेंगे सर ये क्रैश क्या है, करेक्शन क्या है और डिप क्या है, ठीक है। तो मैं आपको बताता हूँ क्रैश, करेक्शन और डिप क्या है, इसको हम लोग एक बार देख लेते हैं अच्छे तरीके से। जो फ्रेंड्स क्रैश है, डिप जिसको कहेंगे कि डिप मान लीजिए माइनस जीरो पॉइंट फाइव, आधा परसेंट टूट गया तो डिप हो गया, एक परसेंट टूटा डिप हो गया। अगर पाँच परसेंट दस परसेंट टूटता है तो करेक्शन हो गया, मार्केट ने करेक्शन लिया। मोर देन टेन परसेंट अगर मार्केट गिरता है तो ये क्रैश हो गया, minor crash, major crash, twenty percent thirty percent से ऊपर मेजर क्रैश में आ गया, ठीक है। तो डिप में, करेक्शन में और क्रैश में इसको हमको परचेज करना है।
तो आप बोलोगे कि सर कैसे पता करें कब डिप आया, ठीक है, कब कब करेक्शन हुआ, कब आपका मार्केट क्रैश हुआ। तो सिंपल सा एक लॉजिक मैं आपको बताता हूँ। जब भी मार्केट रेड दिखाई दे, whenever market is in red, आपका मैफेंग रेड में दिखाई दे, फैंग प्लस जो है, जब भी ये ETF रेड में दिखाई दे आपको इसको बाई करना है, ठीक है। अब इसका फार्मूला क्या मैंने यहाँ पे लगाया है, टोटल ट्रेडिंग डेज जो हैं वो ट्वेंटी होते हैं। हम मानेंगे कि दस दिन ये रेड में रहने वाला है, टेन डेज रेड में रहने वाला है, तो हम फाइव थाउजेंड को टेन से डिवाइड कर देंगे एक दिन की बाइंग निकालने के लिए पाँच सौ रुपये की, ठीक है। अपनी वन डे की बाइंग आ गई फाइव हंड्रेड रुपीज़ की। जिस दिन मार्केट रेड में रहेगा आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ का मैफेंग ETF को परचेज कर लेना है, जितना पीस भी आता है, ठीक है। लालच नहीं करना है कि मार्केट ज़्यादा गिर गया ज़्यादा डाल दें, कम गिर गया कम डाल दें, बिल्कुल इसमें ये स्ट्रेटजी अलग है। इसमें आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ का खरीदना है और कंसिस्टेंट रहना है। दो से तीन मिनट लगेंगे दोस्तों, देख करके मार्केट को बस परचेज करके क्लोज कर देना है एक्टिव एसआईपी के दौरान। अब इसमें फ़ायदा आपको क्या होगा वो भी मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, बड़े ध्यान से बने रहिए। अगर कंपैरिजन करते हैं फ्रेंड्स, देखिए मैं किसी का बिल्कुल बायस नहीं हूँ यहाँ पे, आप ध्यान से देखिए। नैस्डैक जो है वो कंपैरेटिवली थोड़ा सेफ माना जाएगा क्योंकि उसमें हंड्रेड कंपनीज हैं। स्टॉक्स जो हैं वो और ज़्यादा रिस्की माने जाएंगे। स्टॉक्स में तो करना मतलब high risk, single single stocks हैं, ठीक है, तो उसमें आपका डूबने का चांस ज़्यादा रहेगा। इसमें कॉन्सेंट्रेटेड दस स्टॉक्स का ये पोर्टफोलियो है, वर्ल्ड की बहुत बेहतरीन दस कंपनीज हैं इसमें, तो इसमें आपका जो है रिटर्निंग बहुत अच्छा आने वाला है। थोड़ा रिस्की है लेकिन रिस्क को आप मैनेज करेंगे एक्टिव एसआईपी के द्वारा, रेड में ओनली परचेज करके। मार्केट जब भी गिरती है दोस्तों आप या बढ़ती है, बढ़ती है तो मार्केट ऐसे बढ़ती है, ठीक है। अब आप पूछोगे कि ज़्यादा रिटर्निंग कैसे मिलेगा, तो आपने हमेशा यहाँ बाई किया है डिप में, यहाँ इस रो में आपने बाई किया है, और मार्केट जब रिटर्निंग देगी तो इसमें आपको रिटर्निंग मिलेगा, ठीक है। तो एवरेज एक तो आपको एप्रिसिएशन ये मिला, यहाँ से यहाँ का ग्रोथ मिला, पहला एप्रिसिएशन। दूसरा जो एप्रिसिएशन मिला ये जो आपने डिप में बाई किया ये मिला, ठीक है। तीसरा जो आपको एप्रिसिएशन मिला वो मिला डॉलर का एप्रिसिएशन, क्योंकि रुपया जो है वो कमज़ोर पड़ रहा है डॉलर से, डॉलर की वैल्यू बढ़ रही है रुपए की तुल, तुलना में। ये फॉरेन का ETF है तो उसका भी एप्रिसिएशन आपको इसमें देखने को मिलेगा। तो ये तीन तरीके से आपको ये फ़ायदा पहुंचाने वाला है एसआईपी। पहला, जब मार्केट यहाँ से यहाँ पहुँचेगा, ठीक है। दूसरा ये गैप, क्योंकि हमने डिप में बाई किया है नीचे।
और तीसरा, जब ईयर हाई होंगे तो हम ईयर हाई पे सेल करेंगे और डॉलर एप्रिसिएशन का भी बेनिफिट आपको मिलेगा, ठीक है। इसी तरीके से एक चार्ट हम ये भी देखते हैं कि मार्केट जब गिरता है तो ऐसे गिरता है, ठीक है। अगर किसी ने अंडसंड रेट पे खरीदा है, पैसिव एस I P किया, तो कभी यहाँ बाई करेगा, कभी यहाँ करेगा, कभी यहाँ करेगा, कभी यहाँ कर लेगा लगातार, लेकिन आपकी कंसिस्टेंट बाई यहाँ पे होगी। जब आपकी कंसिस्टेंट बाई इस लाइन में होगी, हर डिप पे, क्रैश पे और करेक्शन पे आपने ख़रीदा है, तो आपका एवरेज बाइंग प्राइस भी जो है वो नीचे आने वाला है। जब आपका एवरेज बाइंग प्राइस नीचे होगा और जब मार्केट ऊपर की तरफ रुख लेगा अपना, बुल रन जब आएगा, तो आपको ह्यूज प्रॉफिट होगा as compare to passive SIP holders, ठीक है। तो मैं आशा करता हूं कि मैं जो समझा रहा, समझाना चाह रहा था मैं आपको समझा पाया हूं। अगर स्ट्रैटेजी अच्छी लगी हो फ्रेंड्स तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि इस तरीके की नॉलेजफुल वीडियोस जो मैं लाता हूं आपको मिलती रहें। मिलते हैं अगले किसी नॉलेजफुल वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए thank you, bye bye and take care friends.